दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ आर्किटेक्ट अशोक गोयल। JEE का फर्स्ट अटेम्प्ट हो चुका है और सेकंड अटेम्प्ट होने वाला है अप्रैल में। तो जो भी आर्किटेक्चर एस्पिरेंट हैं जिन्होंने बी planning के लिए इम्तहान दिया है, पक्की बात है कि सेकंड अटेम्प्ट में वो ज़रूर उपस्थित होंगे। तो पहला अटैम्प्ट अधिकतर स्टूडेंट्स ये सोच के देते हैं कि चलो एक एग्ज़ाम दे लेते हैं, अंदाज़ा लग जाएगा कि इसमें क्या आने वाला है। लेकिन सेकंड अटैम्प्ट के लिए आपको भरपूर तैयारी करनी चाहिए। अगर आप संपन्न हैं, समर्थ हैं, तो आप कहीं से इसके लिए कोचिंग भी ले सकते हैं। लेकिन अगर आप कोचिंग पे खर्चा नहीं करना चाहते तो अच्छी बुक से भी आपको बहुत मदद मिल सकती है। आजकल यूट्यूब पर भी बहुत सारे वीडियोस उपलब्ध हैं जिसमें आर्किटेक्चर और इंजीनियरिंग के लिए या बी planning के लिए अच्छी जानकारी दी गई है कि कौन से, किस तरीके से आपको तैयारी करनी है, किस तरीके से स्केचिंग करनी है, किस तरीके से प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स में सवाल आते हैं, कैसे उनको अटैम्प्ट करना है, किस तरीके से एलिमिनेशन प्रोसेस से आप सवालों के हल ढूंढ सकते हो। किसी सवाल का अगर आपको ठीक से हल नहीं मालूम तो आप एलिमिनेशन प्रोसेस से भी कर सकते हो कि अगर आपको लग रहा है कि तीन सवाल के सवाल के तीन जवाब गलत हैं तो लाजमी बात है कि चौथा आंसर सही होगा। तो ये आर्किटेक्चर एंट्रेंस और बी planning की हमारी बुक्स अवेलेबल हैं Amazon पे, जिनको आप सरलता से परचेस कर सकते हो। बहुत ज़्यादा कीमत भी इनकी नहीं है और सभी किताबों को पिछले बहुत सारे सालों से स्टूडेंट्स ख़रीदते आ रहे हैं और पूरा लाभ उठा रहे हैं बुक्स बुक्स से। तो ये किताबें आपके लिए खासी उपयोगी साबित हो सकती हैं। इन बुक्स के अंदर पिछले सालों के पेपर्स हैं, पर्सपेक्टिव बनाने के सिद्धांत हैं, मॉक टेस्ट दिए गए हैं, किस तरीके से पेपर के अंदर क्या-क्या पूछा जाता है, वो सारी बातें देख रहे हैं आप। प्रीवियस ईयर पेपर्स इसके अंदर दिए गए हैं। ड्राइंग्स स्केचिंग का, क्योंकि JEE पेपर टू में सौ नंबर की स्केचिंग आती है, तो पूरी जानकारी स्केचिंग की इसमें दी गई है। पर्सपेक्टिव कैसे बनाना है उसके बारे में भी विस्तार से बताया गया है। अब पिछले कुछ सालों से NATA का पैटर्न थोड़ा चेंज हुआ है, तो NATA में काफ़ी सारे सवाल इस तरीके के आ रहे हैं जैसे सीड यू सीड में और एनआईडी में आते थे। तो ये नई पुस्तक में हमने इस तरीके के सवालों का भी समावेश किया है, जिस प्रकार के सवाल NATA में और JEE में अब पूछे जाने लगे हैं। ये सारी की सारी बुक्स सरलता से अवेलेबल हैं Amazon पे, आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं और चाहें तो आप कोचिंग पे खर्च होने वाले पैसे को भी बचा सकते हैं। आप सभी आर्किटेक्चर और डिज़ाइन एस्पिरेंट्स को, बी planning एस्पिरेंट्स को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ये हिंदी में बी planning की किताब हमारी अवेलेबल है और ये इनका आप अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अप्रैल में अभी समय है, आप अच्छे से तैयारी कीजिए और ये एग्ज़ाम आपको सिर्फ पास नहीं करना होता, इसमें आपको दूसरे लोगों से बेहतर स्कोर करना है। शुभकामनाएं, नमस्कार।